Welcome in RSK Maths Monitor, Chapter 3rd, Scare and Scare Roots Exercise 3.2, Sum No. 4 Find the smallest number, why which number should be multiply, किस number से multiply करें, to obtain, practice करने के लिए perfect scale, इस number का perfect scale root find out करने के लिए हम किस number से multiply करें, also find the scale root, हम इसका scale root पे find out करेंगे, सब से पहले इसको हम by factorization method से करेंगे, यहाँ पे सभी के सभी number, जिन numbers से हम divide करेंगे, वो हम prime number लेंगे, prime number, which number divide by 1 and itself, अब यहाँ पर last digit is 2, तो यह 2 से divide होगा, 2, 2, 4, 2, 1, 2, 2, 6, 12, फिर हम 2 से divide करेंगे, 2, 1, 2, 0, 2, 8, 16, फिर हम 2 से divide करेंगे, 2, 5, 0, 2, 4, 0, फिर 2 से divide कर हुए, 27, 27, this is divide by 3, 9, यहाँ से बारे पास 3, 3 जावन, और 3 हमारे पास 1, अब हमारे पास square, square में हमेशा 2 का पेर बनता है, square में हमेशा 2 मुल्टिप्लाइ 2, 2 जाव 4, यानि इसको लिखते 2 का square, अब यहाँ पे हमेशा 2 के पेर ही बनते हैं, तो यहाँ से हम 2 का पेर बनाएंगे complete, यहाँ से 2 का पेर complete, यहाँ से 3 का पेर complete, यानि इसमें हमारे पास 3 का perfect, compare जो मेरे पास इसका पेर नहीं बनता है, यानि इसको कैसे लिखेंगे हम, 432 को, 2 multiply, 2 multiply, हमारे पास, फिर, 2 multiply, हम 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, और यहाँ से 3 हमारे पास 3 time multiply होगा, यहाँ से complete pair, यहाँ से complete pair, complete pair, यानि हमारे पास इस pair को complete करने के लिए, हमें किस की need है, 3 की need है, तभी हमारा perfect, अब किस number से हमने multiply किया, हमने इसको 3 से, तो इससे multiplied number हमारे पास क्या होगा, multiplied number is 3, यानि 3 से divide multiply करते हैं हमारे पास, यह perfect square, और इसके बाद इसका अगर हम square root find out करेंगे, 3 से multiply करने के बाद, तो हमारे पास perfect square 2, यह complete pair 2, यह complete pair 3, और यह complete pair हमारे पास 3, 2, 2 जा 4, और 3, 3 जा 9, तो 4, 9 जा 36, यानि अगर इसको हम 3 से multiply करेंगे, तो यह हमारे पास 36 का square root बनेगा, complete square root, यानि, जो number हमारे पास complete square root, इसका 36 होगा, same as G part को करेंगे हम, 9,900, सबसे पहले हम इसको 2 से divide करेंगे, 2, 4 जा 8, 2, 9 जा 18, 2, 5 जा 10, फिर हम 2 से divide करेंगे, 2, 2 जा 4, 2, 4 जा 8, 2, 7 जा और 2, 5 जा 10, लास्ट डिजिज़ जा 5, तो 5, 9 जा 45, और 5, 9 जा 45, इस नमबर इस डिवाइद बाइ 3, 3, 3 जा 3, यहां से 3 से divide करेंगे, 3 जा 3 जा, 11, only divided by 11, तो हमारे पास 11 जा 11, अब यहां पे हमारे पास pair 2 का complete, pair 5 का complete, pair 3 का complete, शिरफ हमारे पास 11, अगर 11 का pair complete करने के लिए, हम किस number से multiply करेंगे, तो 11, तो multiplied number हमारे पास क्या होगा 11, यानि इस number को अगर 11 से multiply करेंगे, तो हमारे पास perfect square root पनेगा, और इस number से multiply करने के बाद, हमारे पास, यह pair 2, यह pair 5 का, यह pair 3 का, और यह pair हो जाएगा, हमारे पास 11 का, 2, 5 जा 10, और 11, 3 जा 33, इनको multiply करेंगे, 330, यानि 11 से multiply करने के बाद, जो हमारे पास perfect square root बनेगा, यानि जो इसकी root क्या है, 11 से multiply करने के बाद, इसकी root है, पापस 330, इसी का square होकर, हमारे पास, वो number आगे जाएगा, जो 11 से multiply होगा, इसी कोश्चन नमबर 4, सम नमबर 5, find the smallest number, should be divided by, to obtain a perfect square, इस number को perfect square बनाने के लिए, किस number से divide करें, also find the square root, और हमने हो square root, same हम as, by factorization method से करेंगे, इसमें सबसे पहले हम, इनके factor बनाएंगे, 45, 63, यह हमारे पास, 2 से divide नहीं होगा, क्योंकि last digit is 3, 3 से divide करने के लिए, बचेक कर सकते हैं, 4, 5, 9, और 9 हमारे पास 18, some of the digit 18 है, तो यह अपका 3 से divide होगा, yes, 3 वन जा 3, 3 फाइव जा 15, और यहां से 3, 2 जा 6, और 3 वन जा 3, फिर हमारे पास, 5, 6, 7, 8, 9, some of the digit 9 है, तो भी हमारा 3 से यह divide होगा, 3 फाइव जा 15, 2, 0, और 7 जा, 3 सेवन जा 21, फिर 5 और 7, 12, फिर आलसो divide by 3, 3 वन जा, 3 20 हो जाएगा, हमारे पास, 3 6 जा 18, और 3 9 जा 20, अब हमारे पास, यह अब 3 से divide नहीं होगा, इसको divide करेंगे हम, यह 13 का square, इट इज डिवाइड बाइव जा 13, 13 वन जा 13, और 13 जा 39, इस इज डिवाइड बाइव जा 13, अब यहां से हमारे पास, इसके हमारे पास, 4563, यानि 4563 के पेर बनते हैं, अब यहां पर perfect square बनने के लिए, हमारे पास यह पेर कम्प्लीट, यह पेर कम्प्लीट, यानि यह number extra है, अब हमने extra number को remove करना है, यानि इसको अगर हम 3 से divide करना है, 3 से 3 cancel out हो जाएगा, तो हमारे perfect square root बन जाएगा, यानि remove करना 3 को, किस remove कैसे होगा, अगर इसको हम 3 से divide कर जाएगा, तो divided number हमारे पास क्या होगा, divided number is 3, जो extra वही आपका divided number होगा, अब इस number से divide करने के बाद, आपके क्या बसता है, 3 का pair, यहाँ पे 13 का pair, यानि 13, 3 is a 39, इस इस दा perfect square root होगा, अगर हम यहाँ से 3 को remove कर देंगे, तो यह हमारे पास 39 का perfect square root होगा, square root, यानि इसकी जो root होगे, हमारे पास 39 का 39 होगी, अब same as हमारे पास, same pattern इसके इंदर हमारे पास होगा, सबसे पहले हम इसको, by factorization method से इसके factor पढ़ेंगे, 12,348, last digit is 2, 2 से डिवाइड होगा, 2,6 जा, 2,1 जा, 2,7 जा, और हमारे पास 2,4 जा, फिर हमारे पास 2 से डिवाइड करेंगे, 3 जा, 0, 8 जा, 16, और 7 जा, अब हमारे पास 15 और 3,18, इसका समधा digit 18 है, तो 3 से डिवाइड होगा है, 3 जा, 3,0, 3,2 जा, 6 और 3,9 जा, यहां से हमारे पास 9 और 11,12, यह तब भी हमारे पास 3 से डिवाइड होगा, 3,3 जा, 9, 3,4 जा, 12, और यहां से हमारे पास 3,3,12 और 3,3 जा, 9, अब हमारे पास यह समधा digit 7 और 3,10 है, यह 3 से डिवाइड होगा, फिर लास्ट डिजिट यह तो फिर 7 की टेबल में आता था, यह 9 की में 7 से चेक करेंगे, 7 से हमारे पास 7,4 जा, 28 और 7,9 जा, फिर हमारे पास 7 बंजा, 7,7 जा, 49 और 7 बंजा, 7, तो यहां से हमारे पास देखो यह पेर कम्प्लीट, यह pair complete और यह pair complete जो extra है हमारे पास वो 7 है यानि इसको हमारे पास 12,348 को कैसे write कि हमने 2 multiply 2 multiply 3 multiply 3 और 7 multiply 7 multiply 7 यह pair complete यह pair complete और यह pair अगर इस pair में से हम इसको हटा दे इसको कैसे टाएंगे अगर हम यहां से 7 से divide कर दे 7 से 7 cancel out तो यहां से perfect scale बन जाएगा यानि जो divided number होगा हमारे पास क्या होगा 7 और यह 7 डिवाइड करने के बाद जो number बसता है यानि 2 multiply pair 3 का multiply 7 का तो यहां से 2 3 जा 6 और 6 7 जा 42 यानि जो बचे वे number है उनका scale root क्या बनेगा 42 इस इस question number 4 and 5 Dear students, if you like our video then like and share the video and also subscribe the channel aciे यानि प्रेश टू कर दो सब्रेश से fourth surprise कर दो सेर्ज तो से दूरन ख檬ונה